आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो स्टूडेंट्स, तो क्वेश्चन है लेंज का नियम संरक्षण के सिद्धांत का परिमाण है। तो यहाँ हमें बताना है कि लेंज का नियम किसके संरक्षण के सिद्धांत का परिमाण है। तो यहाँ पर रिक्त स्थान में आएगा ऊर्जा संरक्षण का। तो देखिए, लेंज का नियम ऊर्जा संरक्षण के नियम का पालन करता है। लेंज का नियम ऊर्जा संरक्षण नियम का पालन करता है, संरक्षण नियम का पालन करता है। वह किस प्रकार, इसे समझने के लिए हम एक चालक वलय लेते हैं, चालक वलय, और इस चालक वलय के समीप हम एक छड़ चुंबक को लेकर आते हैं। तो जब हम छड़ चुंबक के उत्तरी ध्रुव को चालक वलय के समीप लेकर आएंगे तो चालक वलय में धारा इस प्रकार प्रवाहित होगी कि वह उत्तरी ध्रुव की भांति व्यवहार करेगी। तो यहाँ पे चालक वलय में धारा चुंबक की ओर से देखने पर, चुंबक की ओर से देखने पर एंटी क्लॉकवाइज प्रवाहित होते हुए दिखेगी। तो यह वलय एक उत्तरी ध्रुव की भांति व्यवहार करेगी, उत्तरी ध्रुव की भांति व्यवहार करेगी, ठीक है। और यह उत्तरी ध्रुव चुंबक की गति का विरोध करेगा, तो चुंबक को इस विरोधी बल के विरुद्ध, यानी यहाँ पर एक अवमंदन बल लगेगा जो इस दिशा में होगा, और इस अवमंदन बल के विरुद्ध चुंबक को गति कराने में जो कार्य हम करेंगे, कार्य हम करेंगे वही वलय में विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होगा, विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होगा। तो यहाँ पर जो कार्य हम कर रहे हैं, हम अपनी ऊर्जा खर्च कर रहे हैं, वही वलय में विद्युत ऊर्जा के रूप में परिवर्तित हो रहा है। अतः लेंज का नियम ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत का परिमाण है।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।